पांच राज्यों पे असर पड़ेगा अयोध्या मंदिर बनवाने का क्रेडिट।
क्या असर पड़ेगा? मंदिर क्या खाने को दे रहा, पूरा देश समझ गया। तो ऐसे मंदिर का फायदा क्या, ऐसी मस्जिद का फायदा क्या जिसमें लोगों की हत्याएं होती हो। ये मंदिर मस्जिद बनाने के लिए घर बनाओ, भूतनी बालो, घरों पे तो बुलडोजर फिरा तुम्हारी माँ की। दलाल है भाई, मुंह पे पेशाब कर देते हैं। ये हिंदू राष्ट्र है इनका, ऐसा हिंदू राष्ट्र होता है।
बाबा बागेश्वर का भी आते हैं।
अरे baba bageshwar तो गया तेल लेने भूतनी का, उसी के ऊपर तो ये मर रहे हैं। इन्होंने कुछ विकास तो किया नहीं है। तो बा है यार, मामा कहीं नहीं है, उसकी भांजियों का बलात्कार हो गया, पता नहीं तुम्हें।
अरे शिवराज मामा है वहाँ के,
ना महाकाल आए ना महाकाल को चाहने वाले आए। भूतनी के तुम्हारी माँ की हो, जिंदाबाद। यही काम करोगे हर बार तुम। इनके शासन में तो महाकाल भी परेशान हो गया। साढ़े आठ हजार करोड़ रुपए बर्बाद करे महाकाल का नगरी वो मंदिर सा बनाने में।
महाकाल पे मूर्ति लगे।
महाकाल कोई पसंद नहीं आया, आंधी आई उड़ गए।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं The Nation Voice और इस वक्त हमारे साथ नंदा भाई राजपूत जी हैं, जिनसे बात करेंगे हाल ही में देश में चल रहे चुनावों के बारे में। पांच राज्यों में चुनाव है और पूरे देश में सियासत का माहौल गरमाया हुआ है। जिस तरह ईडी के छापे और तरह तरह की कार्रवाई हो रही है, कैसे देखते हैं नंदा भाई, पांच राज्यों में चुनाव है और ये कहा जा रहा है कि सेमीफाइनल है 2024 से पहले, क्या लगता है आपको?
कुछ नहीं है, सरकार डरी हुई है और इसलिए ईडी के छापे, ये दुनिया भर के सीबीआई, सारी जितनी इंक्वायरियां हैं सब पीछे लगा दी जाती हैं।
हम्म हम्म हम्म
चाहे कोई मुख्यमंत्री हो उसके यहाँ दबिश डाल दी जाती है। तो पूरा देश जान चुका है कि भाई ये सरकार जो है जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है, लोगों को तंग किया जा रहा है।
लेकिन वो लोग कह रहे हैं भ्रष्टाचार को रोकने के लिए सब किया जा रहा है।
कौन सा भ्रष्टाचार भूतनी वाले जब ही करते हैं जब चुनाव आते हैं, उससे पहले भ्रष्टाचार नहीं दिखाई देता इन्हें। और पहले नंबर अपनी सरकारों के खिलाफ कौन करेगा भाई?
हम्म
मणिपुर में करे ना वो बहन बेटियों को निर्वस्त्र करके घुमाया, फिर सेना के पूर्व सैनिक की पत्नी को नंगा करके उसका बलात्कार करा, उसकी कौन करेगा सीबीआई जांच?
हम्म
कौन उसके पीछे ईडी क्यों पड़ेगी? नहीं पड़ेगी, ईडी को पड़ना चाहिए उसके पीछे।
लेकिन माँ के बारे में तो बात ही नहीं कर रहे हैं ना प्रधानमंत्री।
अरे तो यार हाँ तो वहाँ क्यों नहीं करी, क्यों नहीं जाएंगे वहाँ?
मिजोरम में रैली होने वाली थी, वो भी कैंसिल हुई क्योंकि वो उधर का एरिया नहीं जाएंगे उधर।
क्या है भारत में नहीं है क्या मणिपुर? या कहाँ है मणिपुर? क्या मरापुर हो गया? ये हालत कर रखी है और ये वहाँ चले जाएंगे इजराइल, इजराइल भूतनी वालों, वहाँ के लिए तुम गठबंधन कर दोगे, सारा कुछ कर दोगे, और फिर मुंह की खानी पड़ती है, फिर आते हैं यू टर्न लेके, फिर राहत सामग्री भेजते हैं फिलिस्तीन को।
हम्म
अबे क्या है नौटंकी प्रधानमंत्री है, क्या है ये? हैं? इसको ये भी नहीं पता कि हमें विदेश नीति पे क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, इसको यही नहीं पता। और फिर बाद में यू टर्न।
विश्व के सबसे बड़े नेता हैं, उनकी पार्टी के लोग कहते हैं सबसे प्र, मतलब प्रसिद्ध नेता है Narendra Modi जी, तो इसलिए बयान देना ही पड़ता है ना अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे।
कहीं यार विश्व विश्व के नेता नहीं है, नौटंकी है। अरे भाजपा के चमचे, इसके चमचे बोलते हैं विश्व के नेता, वर्ल्ड के नेता, ब्रह्मांड के नेता हैं ये। बहन क्या क्या कहूँ मैं, गाली निकलती है प्रभु से। है ये प्रधानी के स्तर का भी नेता नहीं है आदमी, पता नहीं।
प्रधानी प्रधानमंत्री हैं वो।
हाँ अरे प्रधान लायक भी नहीं है यार, ये आदमी कहाँ से बना दिया, महा झूठा आदमी।
कोई प्रधान भी इतने झूठ नहीं बोलता हो इतने ये झूठ बोलता पूरा।
लेकिन मध्य प्रदेश में भी चुनाव है इन्हीं राज्यों के सिलसिले में, तो कैसे देखते हैं?
हाँ।
वहीं पे एक, आपने देखा होगा आदिवासी के साथ एक घटना हुई थी, उसके बाद अब ये चुनाव है, हालांकि मुख्यमंत्री ने वो सब मैनेज कर लिया था, तो क्या उसका असर पड़ेगा जो आदिवासी के साथ मुंह पे किया था?
अरे ये तो दलाल है भाई, मुंह पे पेशाब कर देते हैं।
हम्म।
ये हिंदू राष्ट्र है इनका, ऐसा हिंदू राष्ट्र होता है?
हम्म। बाबा बागेश्वर का भी राज्य है।
अरे baba bageshwar तो गया तेल लेने भूतनी का, उसी के ऊपर तो ये मर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
बागेश्वर इन्होंने कुछ विकास तो किया नहीं है।
हम्म।
तो बा है यार मामा कहीं नहीं है, उसकी भांजियों का बलात्कार हो गया, पता नहीं तुम्हें कहाँ पे हुआ था?
अरे शिवराज मामा है वहाँ के। हम्म।
वहाँ पे उज्जैन की महाकाल नगरी में शिवराज मामा की भांजी का बलात्कार हुआ, दलित बच्ची का, और भैंसी दरिंदे चढ़ गए और निर्वस्त्र घूमती रही, खून टपकता रहा उसका।
हम्म। हम्म। हम्म।
ना महाकाल आए ना महाकाल को चाहने वाले आए।
हम्म।
भूतनी के तुम्हारी माँ की हो जिंदाबाद, यही काम करोगे हर बार तुम, समझे नहीं?
हम्म। लेकिन लेकिन शिवराज सिंह जनता के बीच जाके कह रहे हैं कि ऐसा मामा ऐसा भैया मिलेगा नहीं ढूंढे से, अगर इस बार वोट नहीं दिया तो।
हाँ ऐसा मामा जो भांजियों के बलात्कार कराता हो भूतनी का, ऐसा भैया जो बहन बेटियों की इज्जत लुटवा देता हो।
काम भी कराए हैं उन्होंने अभी।
काय का काम कराया? यही काम कराया, बलात्कार करवाए और क्या करवाया बताओ तुम?
हम्म।
सागर में बलात्कार करवाया इसने, कहाँ कहाँ ये करें इसके?
हम्म।
अभी किससे निकल आएंगे तो सब खत्म है। इनके शासन में तो महाकाल भी परेशान हो गया। साढ़े आठ हजार करोड़ रुपए बर्बाद करे, काय पे करे?
हम्म। महाकाल पे।
महाकाल का नगरी वो मंदिर सा बनाने में।
हम्म, मूर्ति लगाई।
महाकाल कोई पसंद नहीं आया, आंधी आई उड़ गए।
हम्म।
महाकाल कोई पसंद नहीं था कि ये जो भिखारियों के हाथ से, इनके हाथ से लगने चाहिए।
नहीं, प्राकृतिक मामला है वो तो, हवा तेज चल गई, बारिश आ गई, सब हो।
हैं प्राकृतिक मामला, प्राकृतिक किसकी है?
हम्म।
प्रकृति किस किसकी है?
भगवान की, ईश्वर।
हाँ तो फिर वो प्रकृति को उसने कह दिया उड़ा दो इसको, ये गरीब भूखे नंगे लोगों के, हाँ ना, वो कह रहे उनके धन का छीन के हमारी मूर्ति लगवा दे, उन्होंने अपनी मूर्ति उड़ा दी।
हम्म। इनका हाथ नहीं लगवाना चाहते हो धर्म के मामलों पे। हम्म। हम्म।
तो चलो भूतनी वालों यहाँ से, ये क्या को पैसा खर्च करा तुमने? गरीब भूखे नंगे लोगों को पैसा मिलना चाहिए ना।
केवल महाकाल की बात नहीं है, मंदिर बनवा रहे हैं, राम मंदिर सबसे बड़ा राम मंदिर।
हाँ कहीं नहीं महाकाल कहीं नहीं चाल है सब। हाँ राम मंदिर क्या मिल रहा है, उससे रोटी मिलेगी।
हम्म।
अब ये जा रहे तो साधु, जितने साधु संत हैं सबका अंत होने वाला है, इकट्ठे होके जा रहे ट्रेन में भर भर के पूरे देश से कि मंदिर का उद्घाटन होगा, मंदिर का उद्घाटन होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
भूतने वालों मत जाओ ट्रेन में।
हम्म।
Modi है 2024 का चुनाव आ रहा, गोधरा करा देगा, आग लगवा देगा, भूतने के हो भगवा आग लग जाएगी, भागते फिरोगे भगवा धारी ले लेके।
Modi का क्या लेना देना गोधरा कांड से, क्लीन चिट दे तो दिया कोर्ट ने।
हाँ हाँ, गोधरा कांड से हाँ क्लीन चिट इसमें ही मिल जाएगी।
हम्म।
इसमें भी कह देना दो चार टोपी वालों को बैठा के दें, टोपी वाले आग लगा गए और ये लुंगी वालों की में आग लग गई, भागते फिर रहे।
हम्म। हम्म।
अब कहाँ क्या मजाक बना दिया इस देश का।
तो आप, आपको लगता है कि 2024 पे या इन पांच राज्यों पे असर पड़ेगा?
हाँ
अयोध्या मंदिर बनवाने का क्रेडिट लिया है भाजपा ने।
अरे क्या असर पड़ेगा, मंदिर क्या खाने को दे रहा, पूरा देश समझ गया।
हम्म।
अयोध्या के नाम पे कितने वर्षों से मॉब लिंचिंग हो रही है, मारकाट हो रही है।
हम्म।
तो ऐसे मंदिर का फायदा क्या, ऐसी मस्जिद का फायदा क्या जिसमें लोगों की हत्याएं होती हो।
हम्म। हम्म।
है मंदिर मस्जिद बनाने के लिए घर बनाओ, भूतनी वालों घरों पे तो बुलडोजर फिरा तुम्हारी माँ की।
हम्म।
गाली नहीं, गाली नहीं देनी है, जनता देख रही है आपको, आपका सम्मान करती है और अच्छे विचारों की उम्मीद रखती है आपसे।
हैं, समझे? जिंदाबाद। तो अच्छे कौन से हम खराब विचार कह रहे हैं? सही तो कह रहे हैं, सब समझ रहे हैं, सारे देशवासी समझ रहे हैं।
हम्म। हम्म। सब समझ रहे हैं जो आप बोलना चाह रहे हैं और रुक जा रहे हैं, सब समझ रहे हैं, उसे भी सब समझ।
हाँ, मैं तुम भी यार क्या सोचते हो यार।
अच्छा, एक एक सवाल ये है आपसे, जिस तरह राजस्थान में भी चुनाव है और वहाँ पे कहा जाए कि जो सत्ता में, जो केंद्र में विपक्ष है, एक तरह से Congress की सरकार है, ashok gehlot मुख्यमंत्री है, उनके बेटे पे ईडी का समन पहुंचा है, तो ये ईडी की कार्रवाई क्या राजनीतिक हो गई है? खुद कहते थे ये पहले जब विपक्ष में थे कि तोता बना दिया है हाथ का, इसे कैसे देखते हैं?
हाँ तो राजनीतिक ही है, सब राजनीतिक है।
कह रहे हैं भ्रष्टाचार किया वहाँ की सरकार।
अरे भ्रष्टाचार किया इन्होंने, बस यही एक दूध के धुले हैं भूतनी के।
हम्म।
ये बलात्कार कर ले तो वो भी चमत्कार हो जाता है, समझे?
हम्म।
और कोई काम धंधा कर दे कुछ तो वो भी भ्रष्टाचार हो गया।
हम्म।
अबे अपना बताओ ना, चिट्ठे खोल खोल के कितना पैसा पी गए देश का, कितनी जमीनें पी गए।
हम्म।
और जो कोई शिक्षा की बात करे उसको जेल में डाल देते हैं, स्वास्थ्य सेवाओं की बात करें उसको जेल में डाल देते हैं, और कोई रोजगार अधिकार की बात करे तो उसको भी फेंक देंगे जेल के अंदर।
हम्म। हम्म। हम्म।
अबे तुम ही हो एक राष्ट्रवादी, भूतनी वालो देश को बेच रहे हो, तुम्हारी माँ की हो, समझे?
हम्म। लेकिन धर्म का कार्ड खेला जाता है जब जब ऐसे चुनाव वगैरह आते हैं, वहीं पे मामला हिंदू मुस्लिम पे कर दिया जाता है, मंदिर बनवाने की बात होती है, मंदिर का क्रेडिट लेने की बात होती है, ऐसे ही चुनाव जीते जाते हैं।
नहीं अब कुछ नहीं है, अब ऐसा कुछ नहीं, पूरा देश समझ गया, ना हिंदू ना मुसलमान, अब तो इंसान की बात होगी, समझे?
हम्म। अच्छा, और भ्रष्टाचार की बात नहीं होगी?
वो भ्रष्टाचार की तो सबको पता है, भ्रष्टाचारी इनसे महाझूठा कौन है, इनसे बेईमान गद्दार कौन है, इनसे बड़ा आतंकी कौन है, इनसे बड़ा उग्रवादी कौन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सरकारी उग्रवादियों की सरकार है, धर्म मजहब के नाम पर गुर्दा फैलाती है, दंगे कराती है, है और फिर वोट मांगती भूतनी के।
हम्म। हम्म। लेकिन लेकिन एक सवाल यह है अडानी को लेके, जिस तरह Rahul Gandhi हमलावर हैं और कह रहे हैं कि जितना पैसा सरकार अडानी को देती है, जब तक मैं हूं और मैं सरकारों में रहूंगा, इतना पैसा जनता को दूंगा, इसे कैसे देखते हैं?
हाँ, अब ये पता नहीं ये क्या देंगे।
हम्म। Rahul Gandhi ने बयान दिया है कि इतना पैसा मैं जनता पे खर्च करेंगे, जनता को देंगे।
हाँ, इतना कैसा किसका पैसा है वो?
जो सरकार दे रही है अडानी को, जो मदद करती है, छूट देती है टैक्स में, ये सब चीज़, हाँ, तो वो कह रहे हैं जनता को ही दूंगा ये पैसा।
हाँ, तो जनता का ही तो है, तो जनता का पैसा तो जनता को देंगे। तुम कौन हो?
हम्म।
Rahul Gandhi कौन है ये बताओ।
हम्म। एक लोकसभा सांसद भी हैं, पार्टी में बड़ा कद है उनका, आप भी जानते हैं क्या कद।
हाँ तो क्या कद है? कोई कद नहीं है।
अच्छा।
हाँ, खामा खा की बातें कर रहे हैं, बस साठ सालों में क्या दिया तुमने?
हम्म।
जब दे दिया होता तो ये चूतिया आ जाते क्या इस शासन में?
हम्म।
है ये चुटियाओं ने चूतिया बना दिया पूरे देश को, इसमें कौन बात करेगा?
हम्म। इसके लिए भी Rahul Gandhi जिम्मेदार है।
हाँ, और कौन जिम्मेदार है? जनेऊ धार के धागा डाल के बैठ जाता है, है ये भी तो वही है।
हम्म।
और बात कर रहा है ओबीसी की, नौटंकी को कर रहे हो, नाटक को कर रहे हो भाई?
हम्म। हम्म।
ये कराएंगे ओबीसी जनगणना?
हम्म।
ये कभी नहीं करा सकते ओबीसी जन, जनगणना, समझे नहीं? पहले अपनी जनगणना बताएं, अपनी जाति की बताएं, कितनी जाति है तुम्हारी। Rahul Gandhi से पूछो कितने हैं, गिन के बताओ।
हम्म।
पहले अपने घर के आदमी जोड़ लो, अपने भाई को जोड़ लो, वरुण गांधी को, समझे? वो फालतू के बकवास कितनी बार बयान दिए उसने उल्टे सीधे, देश में दंगे कराने वाले, उसमें एक शब्द नहीं निकला तुम्हारा। हाँ तुम दोगे देश को, हाँ तुम मालिक हो, भारतवासी भिखारी हैं, वो कमा कमा के तुम्हें भूतनी वालों को देते रहेंगे सबको, Congress भाजपा को है।
लेकिन Modi जी Modi जी ने भी कहा था ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, उसी की नीति पे भाजपा काम कर रही है। आपने सुना होगा अभी रामपुर से खबर है, आजम खां को तगड़ा झटका लगा है और उनकी जो यूनिवर्सिटी को ज़मीन दी गई थी वो वापस ली जाएगी, सरकार ले रही।
देखिए सरकार चाहती नहीं है कि शिक्षा के केंद्र खुले, स्वास्थ्य के सेवाएं खुलें। आजम खान साहब ने देश को आगे तरक्की के मार्ग पर ले जाने की कोशिश करी, मजलूमों गरीबों समझे उनको शिक्षा देने की, पीड़ितों को शिक्षा देने की बात करी, वहाँ पे हॉस्पिटल बनाया, स्कूल बनाया, कॉलेज बनाया, यूनिवर्सिटी बनाई, विश्व स्तर की यूनिवर्सिटी बनाई जो इन पाखंडियों को हजम नहीं है, है ना।
पीड़ितों की बात की।
तो
लेकिन पहला मामला है जिसमें शिक्षा का मंदिर बनाने पे इंसान जेल में गया है।
यार मंदिर मत कहो इसको, शिक्षा का एक संस्थान का मंदिर फंदिर मत कहा करो, ये मंदिर है संस्थान कहो, हाँ शिक्षा का केंद्र, अंदर मंदिर ना कहो, अंदर मंदिर में तो सारा समुद्र खराब हो गया भारत का, समझे।
शिक्षा का मंदिर कह दो ना, हम्म, संस्थान कह दो, हाँ, शिक्षा ग्रहण करने की जगह, हम्म, कुछ सीखने का क्या जगह।
और जो आजम खान साहब है ना मंदिर की बात करते ना मस्जिद की बात करते, वो घर बहन बेटियों की इज्जत की बात करते कि उनकी इज्जत सलामत रहे, वो बचे हैं, उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले हैं।
हम्म, वो शिक्षा की बात कर, लेकिन सरकार लगातार टारगेट कर रही है, सरकार तो लगातार
सरकार तो बेकार है ना, ये योगी जी बेकार है, ये खुद पैदा हुए बड़े हुए उठा के झोला लग गए भीख मांगने, तो ये अशिक्षित खुद है, तो ये शिक्षा से इन्हें नफरत होगी ना। ये जानते हैं बच्चे अगर पढ़ गए, लिख गए, इंजीनियर डॉक्टर बन गए, सवाल इनसे करेंगे भूतनी वालों से, तो ये डर लगता है इन्हें कि सवाल करने लगे तो जवाब क्या देंगे। तो इसलिए स्कूल कॉलेज सब बंद कराना चाहते हैं, सबको झुंझुना दे के वो घुमाना चाहते हैं, है सबको वो बना देंगे, ताला दे दे के सबको, बाबा उछाले फेरो, उससे देश आगे बढ़ेगा क्या? यही रामराज है, इससे देश नहीं चलेगा। और देख लेना आने वाला आजम खान साहब को रोक ले, रोक लो भूतनी वालों, जेल में ही तो एक में बंद कर लोगे तुम, उनकी विचारधारा पूरी दुनिया में गूंजेगी। आज जो आदमी जिसको जिसको जानते क्या है ये, जो आदमी आज टाइम देश का प्रधानमंत्री होना चाहिए था, आजम खान साहब वो जेल के अंदर है। तो ये भूतनी के वो लोग हैं जो सच्चे आदमियों को जेल में पहुंचा देते हैं। ऐसे लोगों की इज्जत और सम्मान होना चाहिए। और मैं कह रहा हूं पूरे भारत के लोगों से कि भारतवासियों एक आवाज़ उठाओ, एक दुआ करो, प्रार्थना करो आजम खान साहब के लिए, एक बार आवाज़ दो कि हम आपके साथ, आप चिंता मत करो। इतना ही बहुत है आजम आजम खान साहब के लिए। और जल्दी ही वो वापस आ जाएंगे, बाहर आएंगे, समझे नहीं? कोई नहीं है उनको जो बंद कर सकता, उनके विचारधारा को बंद कर सकता। मैं भी उनके साथ हूँ। आजम खान जिंदाबाद थे, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेंगे।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया नंदा भाई।
जिंदाबाद भारत।
तो आप देख रहे थे हमारे साथ थे नंदा भाई राजपूत जी। आप ऐसी बहुत सारी खबरों के लिए देखते रहिए The Nation Voice. धन्यवाद।